share market में अगर आप शेयर खरीद कर बेचकर पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको तो ये दो गलती बिल्कुल नहीं करना है। और ये दो गलती काफ़ी लोग कर जाते हैं और उसमें क्या होता है, उनका नुकसान हो जाता है। तो चलिए जानते हैं ये दो गलती कौन सी है जिसे आप अगर करते हैं तो आप हमेशा नुकसान ही करेंगे, अपने पैसे को बढ़ा नहीं पाएंगे। अगर अपने पैसे को बढ़ाना है तो आपको एक दो गलती तो बिल्कुल करना ही नहीं है। देखिए सबसे पहला गलती क्या होता है, यहाँ पर अंबर प्रोटीन का दो सौ तेरह रुपये शेयर का रेट चल रहा है, ठीक है। अब हम यहाँ पर जो कि एक हफ्ता पहले आते हैं तो इस शेयर का रेट बढ़ा हुआ है दो सौ सतहत्तर रुपये। एक महीना के पीछे जाते हैं तो यहाँ पर जो कि इस शेयर का रेट है डेढ़ सौ रुपये के आसपास। और पीछे जाते हैं तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो कि इस शेयर का रेट है एक सौ पचासी रुपये। इसी प्रकार जो कि हम पाँच साल पीछे जाते हैं तो यहाँ पर जो कि इस शेयर का रेट है सात सौ पाँच रुपये। उसके बाद और पीछे जाते हैं तो इस शेयर का रेट है जो कि आठ सौ तैंतालीस रुपये। तो दोस्तों अगर आप कभी भी शेयर बाय करते हैं, जैसे कि यहाँ पर एक वीक पहले अगर आप देखेंगे तो इस शेयर का रेट दो सौ चौरासी रुपये तक इस शेयर का रेट गया था, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ लोग जो कि क्या गलती करते हैं, जैसे कि मान लीजिए इस शेयर का प्राइस था डेढ़ सौ रुपये के आसपास। अब ये शेयर जैसे ही बढ़ने लगा, वो एक दिन दो दिन वेट करेंगे, देखेंगे शेयर का दाम बढ़ता जा रहा है, दो सौ हो गया, ढाई सौ हो गया, दो सौ साठ हो गया, दो सौ सत्तर हो गया, दो सौ अस्सी हो गया। अब वो क्या सोचेंगे, ये शेयर तो जाता है पाँच सौ, सात सौ, आठ सौ तक जाता है, अभी दो सौ अस्सी हुआ, अब हम क्या करेंगे, इस शेयर को बाय कर लेते हैं और ये शेयर पाँच सौ के पार जाने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पर वो लोग क्या करते हैं, शेयर को बाय कर लेते हैं। अब क्या होता है, शेयर लेने के बाद एक दिन के बाद इस शेयर का रेट जो कि डाउन होता चला जाता है। तो आपको ये गलती कभी नहीं करना है कि शेयर जो बढ़ता जा रहा है उसको बढ़ता हुआ देख करके आप जो कि शेयर को बाय करें। कभी भी आपको शेयर को बाय करना है तो आपको देखना है कि इसका जो कि मिनिमम जो टाइम चल रहा है वो कितने में चलता है। तो यहाँ पर देखेंगे एक सौ साठ, डेढ़ सौ के आसपास यहाँ पर चला एक महीने पहले। एक साल के बाद देखेंगे तो यहाँ पर भी डेढ़ सौ के आसपास चल रहा है। और पीछे जाते हैं तो यहाँ पर जो कि आप देख सकते हैं ये एक सौ अस्सी के आसपास चल रहा है, ठीक है। और ऐसे आपको देख लेना है घुमा घुमा करके कि इसका रेट लगभग कितना चलता है, मतलब दो सौ और डेढ़ सौ रुपये के बीच में इसका जो कि मिनिमम रेट चलता है। अगर हाई होता है तो ये तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ भी जाता है। तो आपको ये आंकड़ा नहीं लगाना है कभी भी कि जो कि इस शेयर को हम बाय कर लेंगे दो सौ चालीस पे, दो सौ पचास पे, दो सौ सत्तर पे। कब आपको लगाना है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं दो सौ पंद्रह रुपये इस शेयर का प्राइस बना हुआ है। अगर ये दो सौ पंद्रह रुपये के आसपास और ढाई सौ के बीच में अगर ये छः महीने से घूम रहा है तो आपको समझना है कि इस शेयर का रेट अब जल्दी डाउन होने वाला नहीं है। तब आप जो कि दो सौ पंद्रह के दो सौ पंद्रह और ढाई सौ के बीच में इसे बाय कर लेंगे तो आपका नुकसान ही होने का कम चांस रहेगा।
अब यहाँ पर जो लोग यहाँ पर इस रेट को देख करके यहाँ पर जो कि बाय किए होंगे दो सौ अंठावन, उसके बाद में ये डाउन हो गया। अब उनको क्या करना है, काफ़ी टाइम तक वेट करना पड़ेगा। अगर वेट नहीं करेंगे तो अपना लॉस करेंगे, क्योंकि अगर वो यहाँ पर ढाई सौ का शेयर बाय किए होंगे और उसके बाद में यहाँ पर जो कि ये डाउन होना शुरू हो गया है, यहाँ पर देखिए डाउन होना शुरू हो गया है, तो अब ये डाउन होकर के दो सौ से नीचे जाएगा, ये तो पक्का है दो सौ से नीचे जाएगा। अब उनको क्या करना पड़ेगा, इंतज़ार कि शेयर का दाम फिर कब बढ़े, जब बढ़ेगा तब फिर कहीं वो अपने शेयर को बेच पाएंगे। ऐसे में क्या है, जैसे कि मान लीजिए जो डेढ़ सौ का शेयर उनको मिलने वाला था वो ढाई सौ का वो ले लिए, ठीक। अब उसी शेयर को अगर वो चाहते डेढ़ सौ के रेट से लेते तो काफ़ी और ज़्यादा शेयर ले सकते और ज़्यादा क्वांटिटी में शेयर ले सकते थे। उनका तो ये नुकसान है, ठीक है। इसकी वजह से उनका भी पैसा भी नुकसान है। अगर ये शेयर का दाम और घटता गया, डेढ़ सौ के आसपास गया, तो घबरा करके बेच भी देंगे, हो सकता है सोचेंगे और डाउन हो जाएगा तो मेरा ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। और वैसे भी जो लोग ढाई सौ पर लिए होंगे वो दो सौ पंद्रह आते आते सेल ही कर देते हैं, काफ़ी लोग सेल कर देते हैं, उनके अंदर डर बैठ जाता है कि अब कितना नीचे जाएगा ये। तो ये गलती तो आपको कभी भी नहीं करना है कि शेयर का रेट बढ़ रहा है तो पीछे का जो उनका हिस्ट्री होता है उसको देख करके शेयर खरीदना। जैसे कि मान लीजिए पीछे का हिस्ट्री है, यहाँ पर देख लीजिए छः सौ तैंतालीस हुआ है, यहाँ पर देख लीजिए जो कि आठ सौ तक गया था, तो ये चीज़ मत देखना, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये चीज़ मत देखना, नहीं तो ये चीज़ अगर देख करके आप शेयर बाय करेंगे तो आप लॉस में ही रहेंगे, आपको फ़ायदा नहीं होने वाला share market में। और दूसरी गलती आपको ये नहीं करनी है, अगर आपने शेयर बाय कर लिया, चाहे सस्ता या तो महंगा शेयर आपने बाय कर लिया, तो आपको कभी भी जल्दबाजी में अपने शेयर को बेचना नहीं है। अगर आप अपने शेयर को जल्दबाजी में बेच देते हैं तो भाई आपका लॉस लगेगा ही, आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। आपको क्या करना है, इंतज़ार करना है, सिर्फ इंतज़ार करना है। और डेली बाय डेली आपको इसे देखना पड़ता है। ये मत सोचो कि आज लगा के छोड़ दिया, छः महीने बाद देखेंगे, एक साल बाद देखेंगे और हमारे शेयर का दाम बढ़ा हुआ होगा। आपको डेली बाय देखना है, डेली बाय डेली, कि आपके शेयर का रेट कितना बढ़ रहा है, कितना घट रहा है। अगर आपके शेयर का रेट दस रुपये बीस रुपये से ज़्यादा डाउन जाता है तो आपको शेयर को सेल कर देना चाहिए। अगर आप नहीं सेल करेंगे तो आपके शेयर का रेट हो सकता है सौ रुपये से सिर्फ दस रुपये का ही रह जाए या तो दस पैसे का रह जाए। तो इसलिए आपको हमेशा देखते रहना चाहिए। आपको एक टारगेट बनाना चाहिए कि मान लीजिए अगर आपने दो सौ रुपये का शेयर लिया है तो एक सौ नब्बे तक अगर डाउन हुआ तो मैं उसे सेल कर दूंगा, या तो एक सौ अस्सी तक।
उससे ज़्यादा नहीं। अगर उससे ज़्यादा आप रखेंगे तो हो सकता है आपका पैसा और डाउन चला जाए। और अगर आप कहीं चार दिन नहीं देखते हैं तो चार दिन में क्या पता आपका जो पैसा है पूरा का पूरा डाउन हो जाए, जो दो सौ का लिए थे वो शेयर सिर्फ पचास रुपये का रह जाए। तो इसमें सिर्फ आपका नुकसान ही होगा। अगर आप चार दिन बाद देखेंगे आपके शेयर का दाम पचास रुपये है, आप घबरा करके जल्दी से सेल कर देंगे और ऐसे में आपका लॉस हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा। और ये सारी गलती ज़्यादातर नए लोग करते हैं और पुराने लोग तो करते ही हैं, नए लोग भी करते हैं। इसलिए शेयर कभी भी बाय करें तो ये दोनों चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है दोस्तों। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना।